Post matric scholarship के माध्यम से जो भी बिहार के S C, S T, B C और ई बी सी छात्र छात्राएँ हैं, मैट्रिक के बाद के जो भी वो कोर्सेज कर रहे हैं, जैसे कि इंटर कर रहे हैं, ग्रेजुएशन कर रहे हैं, पोस्ट पोस्ट मैट्रिक माध्यम से जैसे कि डिप्लोमा, I T I वगैरह कर रहे हैं, उन सभी को जो है छात्रवृत्ति यहाँ पे प्रोवाइड की जाती है। अब इसके लिए जो है 2023 और 24 वित्तीय वर्ष के लिए जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो शुरू करने के लिए जो नोटिफिकेशन है उसको रिलीज कर दिया गया है। जैसे कि मैंने आपको क्लियर करके बताया था कि 16 अगस्त से शुरू होगा, हालांकि अभी एप्लीकेशन फॉर्म शुरू नहीं हुआ है और ये जो है 30 सितंबर तक आप फॉर्म को फिल कर पाएंगे। फॉर्म फिल करने से पहले कुछ महत्वपूर्ण दस्तावेज होते हैं, जैसे कि मान लीजिए आप फॉर्म फिल करेंगे तो रजिस्ट्रेशन के लिए अलग से आपको दस्तावेज देने पड़ेंगे, उसके बाद स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई करेंगे तो उसके लिए अलग से आपको दस्तावेज देने पड़ेंगे। तो इसकी जो जानकारी है इस वीडियो में कवर करने वाले हैं, क्योंकि हमने जो है एक डॉक्यूमेंट का जो लिस्ट है उसको बनवाया हुआ है, तो आप उसको अपने दुकान पे भी लगा सकते हैं, या फिर मान लीजिए आप साइबर कैफे का दुकान चलाते हैं तो काफ़ी सारे आएंगे, मतलब छात्र छात्राएं पूछेंगे तो बार बार आपको बताना होगा, लेकिन आप इसको चिपका देंगे तो उसके माध्यम से उनको पता चल जाएगा कि रजिस्ट्रेशन के लिए जो है कौन डॉक्यूमेंट्स देना है और उसके साथ ही साथ यहाँ पे स्कॉलरशिप के लिए उनको कौन सा डॉक्यूमेंट्स यहाँ पे देना होगा। देखिए, जैसे कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं कि शिक्षा विभाग के द्वारा जो है बी सी, ई बी सी और एस सी, एस टी सभी के लिए जो है Post Matric Scholarship 2023-24 के लिए आवेदन करने का जो डेट है 16 अगस्त से लेकर 30 सितंबर 2023 तक जो है निर्धारित की गई है। हालांकि अभी जो है एप्लीकेशन फॉर्म शुरू नहीं हुआ है, ठीक है, 17 अगस्त को हम वीडियो बना रहे हैं। अब यहाँ पे इसमें जो भी डॉक्यूमेंट्स लगेंगे, जैसे कि आप सभी जानते हैं कि इसमें जो आवेदन करने के लिए आपके पास जो है दस्तावेज होने चाहिए, तो दस्तावेज के रिगार्डिंग हम बात करेंगे कि आपके पास जो है कौन-कौन से दस्तावेज होना चाहिए, और नहीं है तो उसको जल्द से जल्द बनवा लीजिए, नहीं तो आपको जो है इस योजना से लाभ से वंचित रहना पड़ सकता है। देखिए, डॉक्यूमेंट्स का जो है हमने लिस्ट तैयार किया हुआ है, उस लिस्ट को डाउनलोड करने के लिए और उसके बारे में अधिक जानकारी के लिए आपको easy to net dot com पर आना होगा। इसको यहाँ से ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद आपके सामने जो है कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। यहाँ पे Bihar Post Matric Scholarship 2023-24 का जो लिंक है हमने उपलब्ध करवा दिया हुआ है। यहाँ पे क्लिक करेंगे तो इसके बारे में जो है सभी जानकारी मिल जाएगा, ठीक है। चार ही कैटेगरी के जो लोग होते हैं इसमें आवेदन कर पाएंगे, S C, S T, B C और ई बी सी के जो भी छात्र छात्राएं हैं मैट्रिक के बाद के जो भी कोर्सेस वो कर रहे हैं, जैसे कि मान लीजिए आप इंटर कर रहे हैं, डिप्लोमा कर रहे हैं, ग्रेजुएशन कर रहे हैं, I T I कर रहे हैं, इंजीनियरिंग मेडिकल की अध्ययन कर रहे हैं, तो आप यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं। और 2023-24 एकेडमिक ईयर के लिए ही आवेदन फॉर्म आप फिल करेंगे, ठीक है। और पूरी तरह से जो है ऑनलाइन फॉर्म को आपको फिल करना होता है और इस पर जो है आपको स्कॉलरशिप दी जाती है, ठीक है। ये वीडियो में मैंने प्रीवियस वीडियो में कवर करके आपको बता ही दिया था, ऑलमोस्ट मैंने आपको सारा जानकारी प्रोवाइड करवा दिया है, ठीक है। किनको कितना स्कॉलरशिप मिलती है उसकी भी जानकारी इस पोर्टल पे आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है। उसके बाद नीचे आएंगे तो यहाँ पे जो महत्वपूर्ण दस्तावेज है उसका जो हमने लिस्ट एक तैयार कराया हुआ है, तो आप यहाँ पे आएंगे तो एक डॉक्यूमेंट्स का जो है लिस्ट यहाँ पे मिलेगा। देखिए, डॉक्यूमेंट का यहाँ पे लिस्ट आपको देखने को मिल रहा है, इस पर आप क्लिक करेंगे तो एक जो है यहाँ पे आपके सामने देख सकते हैं कि umesh Talks के द्वारा जो है एक डॉक्यूमेंट्स का लिस्ट यहाँ पे जारी हो जाएगा, जिसमें हमने अपना जो है जानकारी यहाँ पे दिया हुआ है और कौन से डॉक्यूमेंट जो है रिक्वायर्ड है। देखिए, आप सभी भली भांति जानते हैं कि इसका जो फॉर्म होता है ना, दो पार्ट में फिल होता है।
पहले जो है आपको रजिस्ट्रेशन करना होता है। रजिस्ट्रेशन करने के बाद आपको जो है यूजर आईडी पासवर्ड मिलता है, वेरिफिकेशन विभाग सत्यापन करता है और उसके बाद जो है आपको स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई करनी होती है। तो दोनों के लिए जो है अलग अलग दस्तावेज यहाँ पे देने होते हैं, तो उसके रिगार्डिंग हम यहाँ पे बात किए हुए हैं, ठीक है। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि 2023-24 S C, S T, B C और ई बी सी कैंडिडेट के लिए जो है एकेडमिक के लिए फॉर्म फिल होने वाला है। हालांकि फॉर्म का डेट जो है सोलह अगस्त ही रखा गया था, लेकिन अभी चालू नहीं हुआ है। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन की हम बात करें तो सबसे पहले तो आपके पास आधार कार्ड होनी चाहिए, बैंक पासबुक होनी चाहिए जिसमें आप पैसा लेना चाहते हैं, और आपका जो बैंक पासबुक है ना वो आधार से सीडेड भी होना चाहिए। उसके बाद कास्ट सर्टिफिकेट, इनकम सर्टिफिकेट और रेसिडेंट सर्टिफिकेट, यानी कि जाति आय निवास आपके पास होना चाहिए, जो कि रिसेंट का ही बना होना चाहिए। ऑफिशियल नोटिफिकेशन आएगा या फॉर्म फिल होगा उसमें मेंशन किया जाएगा कि आपका जो है कौन से प्रमाण पत्र कौन से डेट से लेकर कौन से डेट के बीच में होना चाहिए। उसके बाद एक ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर जिस पे ओटीपी जाएगा, दोनों जो है सही से आपको डालना होगा। ईमेल आईडी नहीं है तो आप बना लीजिए और मोबाइल नंबर तो आपके पास होगा ही होगा। तो ये जो है रजिस्ट्रेशन में लगने वाले दस्तावेज हैं जो आपको तैयार करवा लेने हैं। अगर अभी तक आपने तैयार नहीं करवाया हुआ है तो यहाँ पे तीनों डॉक्यूमेंट्स को तैयार करवा लीजिएगा। अगर आपने 2023 में मान लीजिए मैट्रिक पास किया था, ठीक है, तो आपका जो एडमिशन है इंटर में हो ही गया होगा, ठीक है। या फिर मान लीजिए आपने 2023 में इंटर पास किया था तो आपका जो एडमिशन है ग्रेजुएशन में हुआ होगा, या फिर आपने मेडिकल इंजीनियरिंग वगैरह वगैरह के जो भी के लिए आवेदन किए हुए आपका एडमिशन हो गया है तो आप यहाँ पे फॉर्म को फिल कर पाएंगे। या फिर मान लीजिए आप जो है ग्रेजुएशन के सेकेंड ईयर में थे और 2023-24 में जो है थर्ड ईयर में जा रहे हैं तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। मतलब कि एक एकेडमिक ईयर होता है, आप अपने वाइज देखेंगे कि आप 2023-24 में कौन से कोर्स कर रहे हैं, कौन से पाठ्यक्रम कर रहे हैं, उसके अनुसार जो है आपको आवेदन यहाँ पे करनी होगी, ठीक है। तो इन बातों का ध्यान रखिएगा। तो अब यहाँ पे हम बात कर लेते हैं कि जैसे ही आप रजिस्ट्रेशन कर लेते हैं तो रजिस्ट्रेशन करने के बाद क्या होता है कि विभाग आपने जो भी दस्तावेज दिया हुआ है उसका वेरिफिकेशन करता है, देखता है कि वाकई में आपने जो दस्तावेज दिया हुआ है फिर रजिस्ट्रेशन किया हुआ है वो सही है कि नहीं। अब वेरिफिकेशन होता है, वेरिफिकेशन होने के बाद चार सारा चीज़ वेरीफाई होने के बाद आपको जो है यूजर आईडी पासवर्ड प्रोवाइड किया जाता है। तो यूजर आईडी पासवर्ड से लॉगिन करके अब जो है आपको स्कॉलरशिप की जानकारी भरकर आपको अप्लाई करनी होती है। तो यहाँ पे मैंने स्कॉलरशिप के लिए दस्तावेज की जानकारी भी दी हुई है कि सबसे पहले तो यूजर आईडी पासवर्ड आपके पास होना चाहिए, जो कि विभाग आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पर प्रोवाइड करवा देता है आफ्टर वेरिफिकेशन, ठीक है। उसके बाद टेंथ का जो मार्कशीट है आपके पास होना चाहिए, चूँकि एज आपका प्रूफ हो जाए। और लास्ट ईयर पासिंग मार्कशीट आपका वो होता है, जैसे कि आप जो भी अभी पाठ्यक्रम में अध्ययन कर रहे हैं उससे पहले आपने जो भी एग्जाम पास किया हुआ है, मीन्स मान लीजिए आप अभी इंटर में एडमिशन लिए हुए हैं तो आपने जो है टेंथ पास किया होगा तो आपका लास्ट पासिंग ईयर मार्कशीट हो गया। अगर आप ग्रेजुएशन के फर्स्ट ईयर में एडमिशन लिए हुए हैं तो आपका जो है इंटर हो गया, सेकेंड ईयर में है तो आपका फर्स्ट ईयर का हो गया। इस तरह से जो भी आपने प्रीवियस एग्जाम क्वालिफाई किया हुआ है उसका जो भी मार्कशीट है वो आपको यहाँ पे देनी होगी। उसके बाद एक जो है बोनाफाइड सर्टिफिकेट आपको देना होता है। बोनाफाइड सर्टिफिकेट बेसिकली जहाँ भी आप अध्ययन कर रहे हैं, जिस भी इंस्टीट्यूट या फिर कॉलेज से, वहाँ से आपको बनवानी होती है। अब इसका जो है फॉर्मेट होता है आप यहाँ पे देखेंगे तो इस तरह से जो है मतलब Post Matric Scholarship का जो है फॉर्मेट डिसाइड किया गया है। अब ऐसे ही आपको नहीं बनवा लेना है, आप जहाँ भी पढ़ाई करते हैं, जिस भी इंस्टीट्यूट में, जिस भी कॉलेज में, वहाँ का एक लेटर पैड होता है जिस पे आपका इंस्टीट्यूट का या फिर कॉलेज का नाम लिखा रहता है ऊपर, ठीक है। और इसी फॉर्मेट में जो वहाँ पे प्रिंट करवा कर ये सारे जानकारी आपको भरवानी होगी और यहाँ पे उनसे जो है सिग्नेचर मोहर करवानी होगी, तो ये जो है बोनाफाइड आपका तैयार हो जाएगा। तो बोनाफाइड अभी तो नहीं लगेगा, पहले तो आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा, हालांकि बनवा लीजिएगा क्योंकि रजिस्ट्रेशन के बाद यूजर आईडी पासवर्ड मिलेगा तो तुरंत जो है फॉर्म को फिल कर पाएंगे। तो ये जो है बोनाफाइड सर्टिफिकेट होता है जो कि आपके जहाँ भी आप एडमिशन लिए हुए हैं वहाँ से जाकर उसके लेटर पैड पे इसको दिखाकर आप उसको प्रिंट करवाकर जानकारी भर के सिग्नेचर मोहर करवा सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ तक मैंने आपको क्लियर करके बता दिया। अब यहाँ पे देखिए उसके बाद क्या होता है कि आपको जो है एक फ़ी रिसिप्ट देना होता है, जैसे कि जो भी आप पाठ्यक्रम जो भी कोर्सेज कर रहे हैं तो उसमें आपका कितना कोर्स का पैसा गया हुआ है, ठीक है, मतलब कितना आपका जो है फ़ी लगा हुआ है उसका एक रिसिप्ट बना कर दिया जाता है। इसका भी एक फॉर्मेट होता है। आप यहाँ पे देखेंगे तो हमने जो है सैंपल फ़ी रिसिप्ट रखा हुआ है, मतलब इस तरह से जो है फ़ी रिसिप्ट बनता है जो कि कॉलेज के लेटर पैड पे जो भी मतलब कॉलेज का नाम ऊपर लिखा रहता है, लेटर पे रहता है, तो उस पर आपको जो है प्रिंट करवा कर या फिर इस फॉर्मेट में जो है आपको तैयार करवानी होती है, जिसमें आपका name and address of institute, name of student, father name, admission number, course, मतलब कि वो लोग आपको फ़ी रिसिप्ट प्रोवाइड करवा देंगे। अगर अच्छा इंस्टीट्यूट होगा या फिर कॉलेज होगा जो कि प्रोवाइड करवाता होगा करवा देगा, अगर नहीं करवाता है तो आप इस सैंपल को भी अपने हिसाब से अकॉर्डिंग बनवा सकते हैं, वहाँ से सील मोहर यहाँ पर लगवा कर अपना जो फ़ी रिसिप्ट है उसको तैयार करवा सकते हैं। तो इस तरह से जो है फ़ी रिसिप्ट आपको तैयार करवानी होती है। उसके बाद आपके पास जो है एक फ़ोटो होना चाहिए, फ़ोटो भी आपको अपलोड करनी होती है। उसके बाद जो है फॉर्म को आप फाइनल सबमिट कर पाएंगे, ठीक है। लास्ट डेट जो है तीस सितंबर दो हज़ार तेईस तक रखा गया है, जैसे कि मैंने आपको बताया, और सोलह से फॉर्म स्टार्ट है तो अभी स्टार्ट किया नहीं गया, मतलब कि सूचना तो आगे है स्टार्ट करने का, लेकिन स्टार्ट हुआ नहीं है। फॉर्म फिल करने के लिए आप जो है easy to net dot com पर जा सकते हैं, जैसे कि मैंने आपको अभी बताया, ठीक है, कि यहाँ पे आएंगे तो आपको जो है लिंक मिल जाएगा। यहाँ से आप जब भी फॉर्म स्टार्ट हो जाता है तो हम जो है लिंक यहाँ पे प्रोवाइड करवा देंगे, ठीक है, जहाँ से आप फॉर्म को आसानी से यहाँ पे फिल कर पाएंगे। देखिए सबसे पहले रजिस्ट्रेशन करने का लिंक हमने आ, मतलब एक्टिव किया हुआ है, लेकिन अभी काम नहीं कर रहा है। जैसे ही एक्टिव हो जाएगा ऑफिशियल मतलब लिंक, तो यहाँ पे एक्टिव कर दिया जाएगा, अपडेट कर दिया जाएगा, जिसके माध्यम से आप आवेदन कर पाएंगे। यहाँ से लॉगिन करने का भी आपको लिंक मिल जाएगा। तो ये सारी चीज़ें हैं। आप आएंगे अभी ऑफिशियल website पे, देखिए हम जब तक वीडियो बना रहे हैं तब तक जो यहाँ पे दो हज़ार तेईस चौबीस का स्टार्ट नहीं हुआ है, ये वाला आप देखेंगे तो दो हज़ार बाईस तेईस का जो फॉर्म फिल हो रहा था उसका यहाँ पे लिंक अभी मिल रहा है, ठीक। तो जैसे कि आपने देखा कि मैंने जो है डॉक्यूमेंट का जो लिस्ट है आपको प्रोवाइड करवा दिया हुआ है, यही डॉक्यूमेंट जो है आपको लगने वाला है रजिस्ट्रेशन में और स्कॉलरशिप के लिए। उम्मीद करते हैं कि आपको जानकारी मिल गया होगा। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और आपके मन में कोई भी सवाल होगा इस वीडियो से रिलेटेड तो आप हमें कमेंट्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं।